Hello friends, welcome back to my channel. आज के डिस्कशन का topic है International Intellectual Property Index. इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये इंडेक्स कौन लॉन्च करता है, क्या मायने हैं इस इंडेक्स के, भारत किस स्थान पे है, कौन टॉप करता है और भी सारी इंफॉर्मेशन इस इंडेक्स के बारे में। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले जानते हैं news में क्यों है। news में इसलिए है कि 2022 का ये इंडेक्स अभी लॉन्च किया गया है और ये इसी सीरीज का दसवां एडिशन है। भारत ने इस साल तरक्की करते हुए स्कोर इंप्रूव किया है अपना। पिछले साल भारत का स्कोर था 38.4 इंडेक्स परसेंट एंड अब की बार है 38.6 परसेंट और भारत का स्थान है 43 आउट ऑफ 55 कंट्रीज। हालांकि ये काफ़ी बुरा हाल है, बट फिर भी भारत ने थोड़ा इंप्रूवमेंट किया और इस इंडेक्स में टॉप करता है यूएसए, जिसका स्कोर है 95.4 परसेंट। सबसे पहले जानते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होती क्या है। तो इंटेलेक्चुअल जैसे आप सबके घर होते हैं, आपका कुछ भी प्रॉपर्टी होती है जिसे आप छू सकते हो, यह भी एक तरीके की प्रॉपर्टी है जो कि इंटेलेक्चुअल है, इंटेंजिबल है, सॉरी इंटेंजिबल है, इसे छुआ नहीं जाता बट ये क्रिएट किया जाता है ह्यूमन इंटेलेक्ट के द्वारा, इसलिए इसे कहता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। इसके अंदर क्या आता है? इसके अंदर जैसे आपने कोई किताब लिखी या फिर आपने कोई आविष्कार किया, उसके प्रति आपको राइट्स चाहिए तो वो इस इंडेक्स के, इस प्रॉपर्टी के अंतर्गत आता है। जैसे कि कॉपीराइट्स किसी किताब के प्रति, किसी मूवी के प्रति, या आपने कोई आविष्कार किया उसके प्रति कोई पेटेंट या ट्रेडमार्क, तो ये सब इसके अंदर आता है। इसके अंदर और भी सारी चीज़ें आती है जैसे कि ट्रेड सीक्रेट्स हो गया, पब्लिसिटी राइट्स हो गया, मॉरल राइट्स हो गया, एंड कोई अनफेयर कंपटीशन ना हो उसके अगेंस्ट राइट्स बनाना भी इसी के अंदर आता है। तो ये हो गया इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। अब देखते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट इंडेक्स होता क्या है। ये पब्लिश किया जाता है यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के द्वारा और अब तक इसमें टोटल 53 कंट्रीज होती थी। इस साल इसमें दो कंट्री और ऐड की गई है जिनका नाम है घाना एंड होंडुरास। तो ये जो इंडेक्स है ये नौ कैटेगरीज में रैंकिंग देता है, जैसे कि पेटेंट हो गया, copyright, trademark, design rights, trade secrets, commercialisation of IP IP assets, enforcement, systematic efficiencies and member and ratification of international treaties. ये नौ अलग-अलग तरीके की कैटेगरीज होती है जिनके बेसिस पे ये इंडेक्स की रैंकिंग दी जाती है, जिसमें India को फोर्टी थर्ड रैंक मिला है। अब देख लेते हैं कि जो दो, दो नई कंट्रियां ऐड की गई थी उनका लोकेशन क्या है। ये कई बार ज़रूरी हो जाता है, मैप में अगर हम देख लेते तो हमें याद रह जाता है। तो घाना है अफ्रीका की कंट्री, अफ्रीका नेशन की एक कंट्री है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की, जो कि वेस्ट अफ्रीका में पड़ता है और उसकी लोकेशन है यहाँ पर। और होंडुरास सेंट्रल अमेरिका की एक कंट्री है जिसका लोकेशन यहाँ पर है।
और अब जानते हैं US chamber of commerce. US chamber of commerce क्या है? बेसिकली दुनिया भर में बिजनेसेस वगैरह होते हैं, तो ये उन सब बिजनेस का एक फेडरेशन है जो कि वर्ल्ड लार्जेस्ट फेडरेशन है और जो, जो रिप्रेजेंट करता है सभी मोर देन थ्री मिलियन, तीस लाख बिजनेस से भी ज़्यादा को ये आ, का इंटरेस्ट सर्व करता है। बिजनेस कोई भी साइज़ का, सेक्टर का, कोई भी रीजन का हो, उन सब का ये देखभाल करता है। ये बना था उन्नीस सौ बारह में और इनके करंट सीईओ है सुनाजे क्लर्क, तो ये इनके अभी सीईओ हैं। और अभी जान लेते हैं कि India में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को प्रोटेक्शन देने के लिए क्या-क्या इनिशिएटिव्स लिए गए हैं। उन्नीस सौ सत्तर में एक एक्ट लॉन्च किया गया था जिसका नाम था इंडियन पेटेंट एक्ट ऑफ 1970 और भारत ने दो हज़ार सोलह में एक पॉलिसी भी निकाली थी जिसका नाम है intellectual national intellectual property right policy. और Bharat W I P O world intellectual property organisation का भी मेंबर है। इसके बारे में हम एक दूसरी वीडियो बनाएंगे जिसमें हम डब्ल्यू आई पी ओ के बारे में और भी डिटेल देंगे। और इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में। All the very best.